अब तक आपनी देखा राजा भोज के परोपकार की कधा में मत्से कन्याओं से रोनी का कारण पूछने पर राजा भोज को पता चलता है कि किस प्रकार सामन्त धोखे से उनकी रानी मत्से गंधा को ले गया उनके आशुओं से तंत्र विद्या का प्रयोग कर सब सोनी का बनाने के लिए राजा भोज को सामन्त द्वारा पता चलता है कि श्राप देने की पश्चाद मत्से गंधा दक्षना मुखी शंक में जाकर गायब हो गई थी तब ही राजा भोज आसमान में देखते हैं कि सभी शंक समुद्र में गिर रहे हैं राजा भोज को रिशीवर से पता चलता है कि सब शंकों को शंका सुने शंक लोग में कैद कर लिया है राजा भोज उनसे जल कुम्भी विद्या सीखने समुद्र में जाते हैं किन्तो वे अपना ध्यान एक आग्र नहीं कर पाते आये देखते हैं आगे कि अध्यान को अन्यात्र भटकते मत दो यू समझो तुम जल के अंदर नहीं हो कि मेरी बात सुन रहे हो ना सुन्दरी कोमल कलाई को शंका सुर की पकड़ से छुड़ानेगा तुमारा प्रियास विफल है इस पूरे शंक लोक मैं ऐसा कोई वीर नहीं जो तुम्हें शंका सुर से बचा सके इसलिए आप अब जुक्चाप वही करो जो तुमारा ये स्वामी कहता है नहीं ऐसा नहीं हो सकता है ऐसे परोपकारी राजा भोज के जीवन का अंत नहीं हो सकता मैं उसके निकट चाओंगा आपना देखे जीवन का नहीं है राजन, उठीए राजन, राजन, यदि तुम नहीं उठे, तो इन पवित्र शंखों का क्या होगा, शंखा सुर से इन पवित्र शंखों के जीवन को कौन बचाएगा, आपका संकल्प विफल नहीं हो सकता, आपको उठना ही होगा, राजन, उठो राजन, ये तुम्हारे, त राजन उठो उठो राजन अन्तता आपने समस्त बाधाओं से लड़कर जलकुम्भी विद्या पर विजय हासिल कर ही लिया आप जैसा गुरू हो तो समभभ भी समभभ हो जाए आपका शचचच नमत वाँ राजन वाँ बाँ गया मैं आपको आखिरकार आपने जलकुम्भी विद्या सीख कर जल लोक में प्रवेश पा ही लिया बच्चे गंधा अब तुम्हारे पास कोई विकल्प नहीं है सिवा इसके की मुझसे हसी खुशी विवा कर लो मैं तुझसे कभी विवा नहीं करूंगी बच्चे गंधा बच्चे गंधा तुम मुझसे बच नहीं पाओगी अंतिम बार कह रहा हूं शंक से बार आजाओ मेरे पास इसी में तुमारी और तुम्हे शरण देने वाले शंक की भलाई है शंकासूर ये शंक अपनी जान दे देगा पर मुझको तुझे कभी नहीं देगा तुम दुनिया में सब कुछ पा सकते हो पर मुझे कभी भी नहीं तो फिर अपने इंकार का परिणाम भुगतने के लिए तयार रहो अब रुक क्यों गए नश्ट कर दीजिए इस बैरी शंक को मंतरी मेरा बैरी ये शंक है इसके अंदर बैठी मत से गंदा नहीं वो तो मेरी प्रेमी का है यदि मैं इस शंक को नश्ट करूँगा तो मेरी मत से गंदा का जीवन भी समाप्त हो जाएगा अगर ये बात है तो हमें दक्षिन मुखी शंक को मारने का विचार त्याग नहीं होगा इसलिए मैंने ये निर्ण लिया है मंतरी कि मैं इन दोनों को नश्ट नहीं करूँगा इन दोनों को बंधी बना कर रखूँगा और ऐसी जगे बंधी बना कर रखूँगा ऐसे अंदकार में रखूँगा कि एक प्रकाश की छोटी सी किरन पाने के लिए भी ये तरसिंग है आप बिल्कुल सही कह रहे हैं महाराज अगर आपकी आग्या हो तो मैं इनको बंधी ग्रह में डाल देता हूँ मंतरी ये नेक काम तुम नहीं कोई और करेगा ए शंक लोग की कंद्राओं में बसने वाले अंदकासोर रकट हो अंदकासोर उपस्तित है महाराज आदेश करें अंदकासोर ईशंक को ले जाओ और अपने गहनं अंदकार के बंधीग्रह में कैद करकर रखो तब तक कैद करके रखो जब तक इसमें छुपी मत से गंधा अपनी इच्छा से बहारा कर मुझसे विवा करने के लिए हाना कह दे ले जाओ उसे अपका कोटी कोटी धन्यवाद कि आपने जलकुंभी विद्या सिखा कर मुझे इस योग्य बनाया कि मैं शंक लोग में प्रवेश कर सको उसके रहस्यों को जान सको और शंक असुर के आतंक से सारे शंकों को और देवी मत से गंदा को अपका से अपका आग आज़े राजन शंक लोग जाने से पहले शंक असुर के सच को जानना अनिवार्य है कि इतना सच जा लेना परे आप नहीं कि वो एक असुर है राजन इतना ही जानना प्रयाप्त नहीं है उसके शंकों को नश्ट करने की भावना के सच को जानना अतियावश्यक है वो शंकों को नश्ट क्यों करना चाहता रिश्यों इसलिए नश्ट करना चाहता है कि इन शंकों की शंक ध्वनी से उसकी मृत्य निश्चित है ऐसा उसे श्राप मिला है शंकों की धनी से लित्य है? हाँ राजन दक्षिना मुखी शंक के शंकनाच से वह श्राप का कारा? एक समय की बात है शंका सुर ने बेताल और भेसुरे स्वर के शूर से संपुल्म स्रिष्टी को त्रस्त कर दिया था देवराज इंद्र ये शोर बंद करवाईए इस शंका सुनने तो भिकट स्वर उत्पात बचा रखा है किन्तु वह चाता क्या है? शिवर यही तो समझ में नहीं आरा कि वह चाता क्या है एक समय तो ऐसे स्थिती आ गई कि उसके शोर से संपूर्ण स्रिष्टी काप उठी ऐसा लगने लगा कि संपूर्ण ब्रम्हान धौस्त हो जाएगा पर देवतावन उससे रुखने का प्रयास नहीं किया? किया देवता इस शोर से त्रस्त होकर परमपिता ब्रम्ह देव के पास गए और उनसे इस शोर को बंद कराने का अग्रह किया प्रभू हमारी रक्षा कीजिए हम देवों की रक्षा कीजिए क्या कारण है इंद्र देव जो आपने हम तीनों को एक साथ बुलाया? प्रमदेव इस भरी को शांत कराईए अब और अधिक समय तक हम इस शोर को सहन नहीं कर पाएंगे पूरा ब्रह्मान कमपित हो रहा है प्रभू यह सत्य है कि यदि यह स्वरुत पात रोका नहीं गया देवों तो प्रले से पूर्व ही प्रले की स्थिती आ जाएगी यह अत्यंत करण कटू एवं करकश धुनी है जब हम देवों की ये स्थिती ये धुनी हमसे नहीं सहन हो पा रही है तो सोचिए प्रिथ्वी लोग के वाचियों की क्या स्थिती होगी मुझे तो यह अशंका है कि इस धुनी से बहुत से प्राणियों की बृत्यू हो चुकी हो अतेव आपसे अनुरोध है कि इसका कुछ हो पाए निकाली ठैरे रखें इंदर देव इस समस्या का समाधान अवश्य निकले तो प्रह्मदेव ने क्या क्या रिश्य है रखासुर के पास गए तुम्हें नहीं दे सकता तब नहीं बंद होगा ये शोर ये कुलाहल जंका से इस तृष्टी में कुछ भी अमर नहीं सब कुछ नाश्वान है तुम्हारा भी नाश्य होगा तुम्हारी भी मृस्य होगी कि तुम्हें वर्दान देता कि तुम्हारी मृत्यू का कारण दक्षिन मुखी शंक की पवित्र ध्वनी होगी प्राम्मदेफ यदि दक्षिन मुखी शंक की ध्वनी मेरी मृत्यू का कारण है तो इस संसार समय उस कारण को ही मिटा दूँगा ना होगे शंक ना होगी उनकी ध्वनी और नहीं मेरी मृत्यू और तब तब सदा सदा के लिए मैं अमर हो जाऊंगा अमर हो जाऊंगा राजन संसार में पहली बार ऐसा हुआ था कि किसी के बिना तपस्या किये हुए वर्दान प्राप्त हुआ था किंतो रिशीते अधर्मी को मिला वर्दान ना तो स्थाई होता है ना दिरखाई हो और ये वर्दान आपका कथन सत्त है राजन धर्म के मार्ग पर अधर्म केवल विग्ण उत्पंद कर सकता है धर्म पर राज नहीं राज तो केवल धर्म ही करेगा विजय पताका तो केवल धर्म का ही लहराएगा आपके आश्रवाद से, शंखासुर के साथ भी ऐसा ही होगा, अच्छा, अब मुझे आग्या था, वीजाई भावा, जै महाकाल, पता नहीं, राजा भोज, शंख लोक में पहुंचकर कौन सा कद्दू में तीर मार रहे होंगे, मैं तो भूल ही गया, कि मैं सौंदरे लेखा को बुद्दू बना कर गया था, बेताल कुछ भी हो, ये बेतालनी प्रेम तुमसे बहुत करती है, तुमसे विवाह करने के लिए इसने क्या-क्या पापड नहीं बेले, जाए, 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 जाए तो मैंने मेरा जीवन किया तुमारे नाम अब तो दुमें ये प्रेम अंगो चा पेना ही होगा अब ने ने पॉंदर रिलेका देखू मैंने मैंने जूट बोला था ओहो तो ये भे कहा सच्चा सोने काम है ओहो पितान इतना भी मच्चो को तुमने मुझे बनाया बुद्दू समझ के मैं हूँ भूली तो मैंने भी मेरे दिमाग की पोटली खोली और मेरे मन में आया एक विचास मैंने सुचा क्यों ना मनाओ मैं ही जादू से सोने का आप तो इसका मतलब ये सब कुछ तुम्हारा किया दारा है हाँ अब तो तुमने ये प्रेम अंगो चालिया है पहन अगर इससे उतारो तो नहीं होगा सेहन अगले छे मैनों के लिए तुम नेवला बन जाओगे अश्वयम नागराज तुमसे लड़ने आएंगे तो बोलो बनना है नेवला यह तो मेरे तोटे वड़ा गई निवला मन के कैसा लगूंगा मैं नहीं नहीं परांतु पहली बार ये प्रेम अंगोचा पहन कर पता नहीं क्यों बुरा नहीं लग रहा है मन में हिलोरे उठ रहे हैं कहीं है प्रेम तो नहीं शायद प्रेम भी है गोलू मेरे प्यारे गोलू गोलू मुझे दिखाओ कि राजा भोज शंक लोक में पहुचकर क्या कर रहे हैं कर रहे हैं अपने प्राणों को संकट में डालकर मेरी मर्यादा और प्राण बचाने वाले हैं दक्षर मुखी शंग आप तनिक भी चिंदा ना करें, मैं आपको यहां से निकालोगी, इस अंदकार से बाहर नहीं निकल सकती तुम बाहर यहां से मख्षगंदा क्योंकि तुम मेरी बंदी हो, इस अंधकार के राजा, अंधकासुर की बंदी हो अंधकासुर, तुम मुझे यहां से बाहर निकलने से नहीं रोप सकते यदि यह आहंकार है, तो कोशिश कर लो यदि तुम्हें प्रकाश की एक किरन भी मिल जाए, कि तुम्हें यहां से बाहर निकाल ले तो यह अंधकासुर तुम्हारा दास होगा मच्छे गंदा अंधकार का वातावरन बहुत ही बहावे होता है यदि मन में साहस और विश्वास हो तो बहारी अंधकार आपका कुछ नहीं बिगार सकता इसका अधिय है कि तुम अपने विश्वास और साहस के प्रकाश के बलपर उसे चली जाओगी यहाँ के हमारे अंधकार के सामराज्य को थोड़कर चली जाओगी अवश्य जाओगी मुर्ख सुंद्रे तुमारे पास बाहर निकलने का पेवल एक हिमार के तंध असूर से विवाँ उस असूर से मैं कदा भी विवाँ नहीं करूँगी तुम मरोगी इसी अंधकार में मरोगी ना सुरिष्टी का प्रकाश देख पाओगी और ना ही अपने जीवन का प्रकाश अंधकासुर तु अपने जिस अंधकार पर इतना दम कर रहा है वो अधिक समय तक तिक नहीं पाएगा तू अपने ही अंधकार के गर्थ में डूबेगा अपने ही अंधकार के और तेरा अस्तित्व समाफ्थ हो जाएगा नहीं देवी अभी ये अंधकार काभी समाफ्थ नहीं होगा कभी नहीं नहीं दक्षिर मुखी शंग इसका अंध होगा, अवश्य होगा कोई आएगा कोई शीग्र ही आएगा धर्म का प्रकाश लेकर जो अंत करेगा इस धमंडी अधर्मी अंध का सुर का यही है शंख लो अब मुझे सबसे पहले उन शंखों को खोजना होगा तेने शंखा सुर ने बंदी बनाया प्रकाश होंगे प्रकाश होंगे